शेर बाजार में आज फिर से तेजी देखने को मिली है सेंसेक्स और निफ्टी दोनों ही एक बार फिर से अपने आल टाइम हाई पर पहुंच गे सेंसेक्स ने जहां 74,000 के पार आज क्लोजिंग दी है तो वही निफ्टी ने 22,470 के पार क्लोजिंग दी है ऐसे में निवेशकों के मन में भी सवाल है कि आने वाले वक्त में शेर में क्या पोजिंग रखी जाए आईए जानते हैं इसके बारे में यर एडी एक शेर में आज फिर से गिरावट देखने को मिली है शेर की कीमत में आज 5.12.00 रुपई की गिरावट देखने को मिली है और शेर एनसी पर 141.12.60 रुपई के भाव पर बंद हुआ इसके साथ ही शेर अपने 52 वीक हाई से करीब 30 फीसेदी से जादा तूर चुका है एनसी पर इसका 52 वीक हाई प्राइज 24.00 रुपई है और इसका 52 वीक लो प्राइज 50 रुपई है IREDA का पिछले साल ही आई प्यो आया था नवंबर 2030 में शेर ने 60 रुपई पर लिस्टिंग दी थी वह इसका इशू प्राइज 32 रुपई था पैरिस इस्टित हैज फंड हैडर नोवा के सीईओ सूमन बेनर्जी ने कहा स्टॉक का चार्ट एक मंदी की परवर्थी को दर्शाता है जो 155 रुपई के महत तो पूर्ण समर्थन सर से नीचे गिर रहा है ये नकरात्मक निवेशक भावना को इंगित करता है और सुझाव देता है कि अगर ऐसा होता है तो इसमें और गिरावट आ सकती है अगला सपोर्ट स्टर 149 रुपई है यदि स्टॉक इस से नीचे गिरता है तो मंदी की परवर्थी और खराब हो सकती है अगला सकती है